वक्ट बोट के अधिकारों पर कैची चलाने के लिए संसद में आज कानून पेश किया गया है लेकिन इस बीच वक्ट बोट कैसे लोगों की जमीनों पर कबजा करता है इसका उधारन सामने आया है हलाकि देश की नियाई प्रणाली में तैनाज जिम्मेदार जज वक्ट के ऐसी साजिशों को पूरा नहीं होने देने है मामला मध्यप्रदेश के बुरहानपुर से जुड़ा है यहां के एतिहासिक महत्वसी जुड़ी इमारतों को वक्ट बोट ने नोटिफिकेशन जारी कर अपनी संपत्ति बता दिया था मामला कोट पहुँचा तो जजज साब ने वक्ट बोट के वकील को ऐसी रतार लगाई जब सूशल मीडिया पर वाइरल है यह मध्यप्रदेश हाई कोट की जबलपूर बेंच का वीडियो है यहां नियाई मूर्ती गुरपाल सिंगहलू आलिया ने एक मिसाल कायम की है दरसल मध्यप्रदेश के जबलपूर हाई कोट में लंबे वक्ट से वक्ट बोड और केंदर सरकार के बीच प्रापटी का विवाद चल रहा था इसी पर उन्होंने एक एतिहासिक टिपपणी करते हुए संपत्ति को केंदर सरकार की जोली में डाल दिया फैसले के दोराण जबलपूर कोट के न्याय मूर्ती गुर्पाल सिंगहलू आलिया ने वक्ट के अधिकारों के दुरूपयों के बीतु के दलील से तंग आकर तंज कस्ते हुए कहा भाई साहब आप आज मेल भी लेलो या लाल तिला भी लेलो कौन मना कर रहा है या प्यार से कोश्चन समझ में नहीं आते हैं आप लोगों को किसी के प्रोपर्टी को आप प्रोपर्टी डिकले कर सकते हैं अब टेल में दरसल वक्त ने देश की धरोहर भोशित तीन एतिहासिक इमारतों पर अपना दवा ठोक दिया था इन संपत्यों में जिनके मालिके का कोई प्रमान वक्त बोट पेश नहीं कर पाया आखिर में वक्त बोट मैज नोटिफिकेशन के चलते इसे वक्त के हवाले करने की मांग कर रहा था जिस पर नयाय मूर्ती एहलु आलिया ने वक्त बोट के वकील को कड़ी बाते सुना दी संपत्ती गोशित कर सकते हैं. क्या केबल अधिसूचना से इसे आपकी संपत्ती गोशित किया जाएगा? ये संपत्ती 90 के दशक में ही एतिहासिक दरो और गोशित हो चुकी है. बिना किसी मालिकाना हक के बिना कुछ देखे इस पर अधिसूचना जारी कर दी. बताईए इसके मालिक कौन थे? अधिसूचना जारी करने से संपत्ती आपके कैसे हुई? फिर आप क्यो छोटी-छोटी अधिसूचना जारी कर रहे हैं? इकट्था कर दो, जंजट खतम. इसके बाद न्यायधीश जीयस एलू आलिया ने बुरानपूर में स्थित शाह जिया की बहू, के तीनों संपत्तियों को केंदर के हवाले करने का फैसला सुनाया. कहा जा रहा है कि इस फैसले से प्राचिन इमारतों पर केंदर सरकार का अधिकार होगा, वक्फ इन पर अपना हक नहीं बता पाएगा. ऐसे मामलों में जवलपूर के उच्चनायले के फैसले ने मिसाल की है. दरसल कॉंग्रेस ने की उपिय सरकार ने वक्फ बोड को असीमित अधिकार दे दिये हैं. वक्फ बोड किसी भी जमीन का नोटिफिकेशन जारी कर उसे अपना बता सकता है और इसके लिए उसे प्रमान देने के ज़रूरत नहीं पड़ती है. जबकि जिसकी जमीन पर कि बताओ ना क्यों क्यों डिकलेर हो सकती थी? अजबी ड़न इसक्षिन फाइट फ्रूर्ट को सरकारी दफ्तर को कह देंगे कि वक्फ प्रॉपर्टी तो हो जाएगा. मेरा सीधा सा कुश्चन है. ब्लंट को अगरवाद साब की प्रॉपर्टी का नोटिफिकेशन निकल ज इस रॉटेक्टेर मॉन्यूमेंट है यह से डिकलेर होगे 89 में इस इस नोटिफिकेशन इस रिचूट अब भाइचाब आप ताज में भी ले लो या लाल तिला भी ले लो कौन मना कर रहा है या प्यार से कुश्चन समझ में नहीं आते हैं आप लोगों को सिर्फ को इसी की इस नोटिफिकेशन इस नोटिफिकेशन इस नोटिफिकेशन इस निदी अरली 19 गिना कुछी ओना शीप को बिना कुछ देखे या उना शीप्ति आपके इसके पहले से प्रायर तुर इस नोटिफिकेशन इस नोटिफिकेशन इस नोटिफिकेशन इसका और कौन था रियल ओनर कौन था क्या हुआ कहां से यह प्रपर्टी आई रिक्वाइड इन नोटिफिकेशन अंडर दिबग फैक्ट उच नहीं मालूम किसी को मन आया वुले इसको प्रपर्टी डिक्लेर कर दूँ अओ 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 आट इस पॉसिवाइड बिरो रिपाउट वीकेशन इस लाष्ट रिकेनाब